आज हम बनाएंगे पालक की सब्ज़ी, लेकिन ये सब्ज़ी आज हम दो दालों के साथ बनाएंगे, यानी कि हम इसमें दो दाल यूज़ करेंगे। इसका टेस्ट के साथ साथ हेल्दी भी बनेगी ये सब्ज़ी। तो सब्ज़ी की रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे पालक को अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। उसको जितना हो सके उतना बारीक कट कर लेना है। और यहाँ पे हमने कुकर का बर्तन लिया है, आप चाहे तो सीधे कुकर में भी इसे डाल सकते हैं। तो आधा पालक हम इस वक्त यूज़ करेंगे और आधा पालक बाद में यूज़ करेंगे। तो इसका कारण मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। तो सबसे पहले हम इसमें तुअर दाल डालेंगे। तो यहाँ पे आधा कटोरी मैंने तुअर दाल ली है और ये कुछ मूंगफली और ये ड्राई कोकोनट को मैंने ऐसे लंबे स्लाइस में कट कर लिया था। बहुत ही अच्छा लगता है सब्जी में, ज़रूर डाल के देखिए। और एक टमाटर को हमने ऐसे रफली चॉप करके इसमें डाला है। अब हम इसमें लहसुन की कलियाँ डालेंगे पाँच से छः। और ये दूसरी दाल जो है चने की दाल। जी हाँ, चने की दाल के साथ पालक की सब्जी आप एक बार ज़रूर बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो हमने यहाँ पे आधा कटोरी चने की दाल और आधा कटोरी ही तुअर की दाल ली है और पाव के जी यहाँ पे हमारा पालक था। तो आवश्यकता के अनुसार हम इसमें पानी डालेंगे। सब चीज़ें इसमें अच्छे से डूब जाए इतना हमें इसमें पानी डालना है। तो अब हम इसको दो से तीन सीटी आने तक कुकर में पकाएंगे। तो सबसे पहले हम इसमें हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक डालेंगे। इससे इसका कलर और टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। नमक भी सब पूरी सब्जी में अच्छे से घुल जाता है। तो देखिए हमने इसको पका लिया है। यहाँ पे दाल, पालक, टमाटर अच्छे से पक गया है। तो अब हम इसको थोड़ा सा मैश करेंगे। इसे थोड़ा सा मैश करने से क्या होता है, दाल है ना अच्छे से घुल जाती है, तो या सब्जी का गाढ़ापन अच्छे से आता है। एक तरफ पानी और एक तरफ सब्जी ऐसे नहीं होती है, इसलिए थोड़ा सा घुमाएंगे ताकि ये सभी चीज़ें अच्छे से मैश हो जाए। तो अब हम कढ़ाई में एक बड़ा सा चम्मच तेल लेंगे। यहाँ पे आप कौन सा भी तेल यूज़ कर सकते हैं। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इसमें आधा चम्मच से थोड़ा सा कम हम इस पर हींग डाला है। हींग की सब्जी में थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ कीजिए, क्योंकि दाल है ना, दाल से किसी को एसिडिटी का प्रॉब्लम हो सकता है, तो हींग से नहीं होगा। तो इसमें हमने राई और जीरा डाला है। राई और जीरे को अच्छे से चटकने देंगे। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी पालक की सब्जी है, आप इसे एक बार ज़रूर बनाइए। तो देखिए अब हम इसमें एक बड़ा सा प्याज कट करके लिया था, उसे डाल देंगे और कुछ करी पत्ता। इसमें लहसुन और टमाटर डालने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमने पहले ही जब पालक और दालों को पकाया था उस वक्त ही डाला था। प्याज को अच्छे से सुनहरी कलर आने तक हम इसको फ्राई करेंगे।
तो यहाँ पे देखिए हमारा पालक भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें वन फोर चम्मच हल्दी डालेंगे और लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे मैंने दो चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाला है। हल्दी और नमक हमने पहले भी डाला था, इसलिए थोड़ा सा संभाल के डालिए। थोड़ा सा नमक डाला है और इन सबको अच्छे से मिलाएँगे। पालक की सब्ज़ी में ज़्यादा कुछ मसाले नहीं डलते हैं। अब जो पालक को हमने बचा के रखा था ना आधे को, तो उसे डाल देंगे। आधा पालक इस वक्त ऐसे डालने से सब्जी का कलर और टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है। आप चाहे तो पूरे पालक को इस वक्त ही डाल सकते हैं। पहले दालों को पका लीजिए और बाद में ऐसे पालक को भूनिए और उसमें दाल डाल दीजिए। इसे भी आप कर सकते हैं। नहीं तो जैसे हमने किया, पहले आधा पालक दाल के साथ पकाया और आधा पालक इस वक्त पका रहे, ऐसा भी आप कर सकते हैं। एक मिनट में ये पालक अच्छे से पक जाएगा तो इसे हम ढक देंगे। इस पर पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही अच्छे से पक जाएगा ये। ढककर इसको हमें एक मिनट के लिए पकाना है। एक मिनट के बाद चेक करेंगे तो देखिए यहाँ पे पालक भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। इसे एक बार चलाएंगे। अब जो हमने दाल, पालक और बाकी चीज़ों को पका के रखा था उसे डाल देंगे और इसमें आवश्यकता के अनुसार पानी डालेंगे। अगर आप ये सब्जी चावल के साथ सर्व कर रहे हैं तो थोड़ा सा पानी डालिए, नहीं तो रोटी और पराठे के साथ अगर खा रहे हैं तो इस वक्त पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं, ऐसी कंसिस्टेंसी पर इसको पकने देंगे। आप सब्जी का कलर देख सकते हैं कितना बढ़िया आ गया है। तो इसके ऊपर थोड़ा सा हमने गरम मसाला डाला है, ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं वरना स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन गरम मसाला या किचन किंग मसाला डालने से सब्जी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो यहाँ पे इसको हम एक से दो मिनट के लिए पकाएंगे, ढकने की कोई ज़रूरत नहीं है, वैसे ही इसको एक अच्छा सा उबाल आने देंगे क्योंकि पहले ही सब्जी अच्छे से पकी हुई है। सभी मसालों का फ्लेवर इसमें आ जाए इसके लिए हमें इसको पकाना है। ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डाला है। तो यहाँ पे बनकर तैयार है हमारी पालक की सब्जी, जिसे आप रोटी, पराठा, चावल के साथ भी खा सकते हैं। एक बार इस तरह से पालक की सब्जी ज़रूर बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगी। इसमें हमने तुअर दाल के साथ चने की दाल का यूज़ किया है ना, इससे सब्जी का टेक्सचर, टेस्ट बहुत ही बढ़िया आ गया है। तो कैसे लगी आज की आपको रेसिपी? अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर करिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नई रेसिपी में। बाय।